आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
जिले में लगातार कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ते जा रहे हैं। लोग कोरोना प्रोटोकॉल की गाइडलाइन का भी पालन नहीं कर रहे हैं। ऐसे में लापरवाही भारी पड़ती हुई नजर आ रही है।
तीसरी लहर हमारे देश में अभी चल रही है और कुछ मेट्रोज़ में उसमें काफ़ी ज़्यादा परेशानियां हो रही हैं। धीमे धीमे ये देश के बाकी हिस्सों में भी बढ़ रही है। तो नंबर ऑफ पेशेंट्स तो बढ़ रहा है, लेकिन एक बहुत अच्छी बात यह है कि हॉस्पिटल लोड उस हिसाब से नहीं बढ़ रहा है। लोगों को सीरियस परेशानियां कम हो रही हैं। इस कारण जो हॉस्पिटल में उनकी जो व्यवस्थाएं हैं उन पे कोई बहुत ज़्यादा लोड नहीं है, ऑक्सीजन की डिमांड कोई बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ी है और वैक्सीनेशन प्रोग्राम बहुत अच्छे से चल रहा है हमारे देश में, तो शायद उसका लाभ हमको मिल रहा है। और थर्ड वेव एक सामान्य फ्लू की तरह दिख रही है, जो जो कि एक्सपर्ट्स का कहना है कि बहुत जल्दी ही शायद हमारे कंट्रोल में आ जाएगी। तो ये देश के लिए एक अच्छी खबर है।
जो मतलब इफेक्ट दिखेगा तो वो क्या होगा सर?
हाँ, देख देखिए, लॉन्ग टर्म के सिक्वली अभी अंडर रिसर्च हैं, लेकिन जो बेसिक जानकारी आ रही है उसमें ऐसा देखने को मिल रहा है कि ये इतना सिंपल भी नहीं है। काफ़ी लोगों को लॉन्ग कोविड, जिसको हम कहते हैं कि चार छः महीने के बाद भी उसके असर रहते हैं, वो देखने को मिल रहा है।